वाले
बाबर भाई वो एक रिकॉर्डिंग करनी है अगर आप मौजूद हैं तो व्हाट्सएप पे मैसेज कीजिएगा। सॉरी उस्मान भाई माजरत।
नहीं नहीं वो करवाएं जो भी है। आसफ भाई सुन रहे हैं ना आप? तो मैं ना ये कह रहा था कि जब वो अ, मामले की असल हकीकत ना पता हो तो ना लोगों को समझ नहीं आती, बताना पड़ता है। हालांकि बड़े बड़े समझदार लोग होते हैं, उनको समझ कुछ नहीं आ रहा होता। ये चीज़ फितना चीज़ ही ऐसी है। तो उसने कहा कि बिल्कुल इत्तेहाद नहीं हो सकता। वजह पूछी, वजह एंड पे यही निकली क्या, क्यों कि कादियानी एक गुस्ताख था, नबूवत का दावा गुस्ताखी पर ही मबनी है, वाजिबुल कत्ल होता है। हुकाम जो है उसके ऊपर ये हद जारी करते हैं और उसी में अल्लाह की गुस्ताखी आ जाती है। फिर वो उसने अपने सहाब बनाए, पता नहीं कितनी गुस्ताखियाँ हैं। तो उन सबको इकट्ठा भी किया जाए, एक एक करके भी बयान की जाए, तो रिज़ल्ट क्या है कि वो एक गुस्ताख था और गुस्ताख से इत्तेहाद नहीं हो सकता, चाहे ये कुछ भी हो जाए, तो वजह यही निकलेगी। इसी तरह हमने कहा कि भाई देखो कि Mufti Tariq Masood ने की गुस्ताखी। अब अभी तक किसी बरेलवी आलिम की तरफ से फतवा नहीं आया, कोई फतवा नहीं आया। वो फतवा इन्हीं के घर का ही है। अगर किसी बरेलवी आलिम ने कोई ऐसी।